जीवन जीने के दो तरीके हैं, या तो परिस्थितियों का सामना किया जाए या उन्हें स्वीकार कर लिया जाए। बहुत सारे ऐसे इंसान हैं जो दुखी हैं, परेशान हैं, ना तो वो परिस्थितियों का सामना कर पाते हैं ना उन्हें स्वीकार कर पाते हैं। इसी चक्कर में वो दुखी रहते हैं। तो Sukhi rahne के लिए करना क्या होगा कि हमें या तो सामना करना है या स्वीकार कर लेना है। सभी परिस्थितियां हमारी बनाई गई मनोधारणाएं हैं। सभी परेशानियों का कारण हमारा भ्रम है। भ्रम क्या है? हम या तो पास्ट में उलझते हैं या फ्यूचर में उलझते हैं। क्या हम इस वक्त में उलझते हैं, प्रेजेंट मोमेंट में आते हैं? मैं आपसे एक सीधा सा सवाल पूछना चाहता हूं कि क्या इस वक्त कोई परेशानी है? आप कहोगे नहीं जोधपुरिया जी, इस वक्त तो कोई परेशानी नहीं है। या तो हमारी पास्ट से रिलेटेड कोई मन में धारणा, बातचीत है, या कोई ऐसी घटना है जिसकी वजह से हम दुखी हैं, या फ्यूचर में कुछ ऐसा हो जाए या कुछ ना हो जाए उससे रिलेटेड हमारे मन में विचार हैं, या उससे रिलेटेड हमारे मन में कुछ प्रक्रियाएं चल रही हैं। तो ये दोनों परेशानियों का एक कारण है। हमें करना क्या है कि इस वक्त में आ जाना है, क्योंकि जब हमारा ध्यान पूरी तरह से वर्तमान में होता है तो कोई परेशानी होती नहीं है। परिस्थिति का या तो सामना करना होता है या उसे स्वीकार कर लेना होता है, क्योंकि जिन परिस्थितियों को हम नहीं बदल सकते उन्हें हम स्वीकार कर सकते हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें हम नहीं बदल सकते, जैसे हमारा शारीरिक ढांचा है, जिसका कद 5 फीट से कम है, वो कद बढ़ा नहीं सकता, लेकिन उसे स्वीकार करके जीना सीख सकता है। जैसे आज हमारी फिजिकल हेल्थ अच्छी नहीं है, जिसमें खाने पीने का रोल रहता है, तो उस फिजिकल हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए हम अपनी आदतों का सामना कर सकते हैं, उन्हें बदल सकते हैं और फिर हम Sukhi हो जाते हैं। तो कुछ चीज़ों को स्वीकार करना होता है, बाकी चीज़ों का सामना करना होता है। मन बिना जाने परेशानियों से प्यार करता है। आप कहोगे जोधपुरिया जी हम परेशानियों से प्यार करते ही नहीं हैं, लेकिन प्यार परेशानियों से इंसान करते हैं। कैसे करते हैं? कृपया आप आंखें बंद करके कुछ देर के लिए सिर्फ सुने, बंद आंखें, बंद आंखें करके सुने कि मैं कहने क्या जा रहा हूं। बिना जाने परिस्थितियों से प्यार करता है इंसान, क्योंकि वह जानता नहीं कि इन परिस्थितियों को कैसे स्वीकार करना है और कैसे बदलना है। बिना जाने परेशानियों से प्यार करता है इंसान, क्योंकि परेशानियां इंसान को पहचान देती है।